राजस्थान में एक वन्य जीव जंतु अभ्यारण्य स्थित है। आंसर रणथंभौर में। अगला क्वेश्चन, भारत में बृहत्तम नदी है गंगा। भारत की जो बृहत्तम नदी है वो है गंगा। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? आंसर मदुरै में। अगला क्वेश्चन, भारत में टीक की लकड़ी बहुत ज़्यादा मात्रा में कहाँ पैदा होती है? आंसर मध्य भारत में। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी की ओजोन की परत प्राणियों के लिए उपयोगी होती है क्योंकि? आंसर यह उन्हें सूर्य की अत्यधिक पराबैंगनी किरणों से बचाती है। अगला क्वेश्चन, आदि मानव ने सबसे पहले सीखा था, क्या सीखा था? आंसर आग जलाना। आदि मानव ने सबसे पहले आग जलाना सीखा था। अगला क्वेश्चन, मेगस्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया था? आंसर चंद्रगुप्त मौर्य के। जो मेगस्थनीज था वो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में भारत आया था। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का पांच वर्ष का सामान्य कार्यकाल समाप्त होने से पहले इसे कौन भंग कर सकता है? आंसर राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सिफारिश से कर सकता है। यानी कि लोकसभा का जो समय होता है पाँच वर्ष का कार्यकाल होता है, उसे समाप्त कर सकता है इससे पहले राष्ट्रपति, वो भी प्रधानमंत्री की सिफारिश से। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निर्माताओं के मन तथा आदर्शों की झलक कहाँ मिलती है? आंसर प्रस्तावना में। अगला क्वेश्चन, भारत के योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? आंसर 1950 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन, भारत के योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? 1950 में। क्वेश्चन रिपीट हो गया है। अगला क्वेश्चन, किस मंदिर में होयसल भवन कला का सर्वोत्तम उदाहरण मिलता है? तो किस मंदिर में होयसल भवन कला का सर्वोत्तम उदाहरण मिलता है? आंसर द्वार समुद्रम में। अगला क्वेश्चन, भूमंडल पर कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच अवस्थित क्षेत्र कहलाता है, क्या कहलाता है? आंसर है उष्णकटिबंध। भूमध्य या भूमंडल पर कर्क रेखा और मकर रेखा के जो बीच का स्थान है वो होता है उष्णकटिबंध।
अगला क्वेश्चन है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र किस विषय पर महान ग्रंथ है? जो कौटिल्य थे उन्होंने एक महान ग्रंथ की रचना की थी, अर्थशास्त्र। तो अर्थशास्त्र किस विषय का महान ग्रंथ है? आंसर शासन पर। इसमें शासन के बारे में बहुत ही बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा कपास उत्पादक देश संसार में कौन सा है? आंसर चीन। पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा कपास चीन में उत्पादित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की किस विशेषता को अमेरिकी संविधान से ग्रहण किया गया है? आंसर न्यायिक पुनरीक्षण को। अगला क्वेश्चन है, अब तक किस लोकसभा की लघुत्तम अवधि रही है? आंसर बारहवीं लोकसभा की। अगला क्वेश्चन, किस शासन, किस शासक ने न्याय की जंजीर बांधी जिसे साधारण प्रजा भी अपना अभियोग लाने के लिए हिला सकती थी? आंसर जहांगीर ने। जहांगीर ने न्याय की जंजीर बांधी थी। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय खाद्य तकनीक अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? आंसर मैसूर में। केंद्रीय खाद्य तकनीकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में स्थित है। अगला क्वेश्चन, आधुनिक सिख धर्म का जन्म हुआ था। आधुनिक सिख धर्म का जन्म हुआ था तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे को। अगला क्वेश्चन, भारत में कौन सा राज्य सर्वाधिक मात्रा में सागवान लकड़ी का उत्पादक है? आंसर मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? आंसर जामनगर में। भारत का सबसे बड़ा तेल शोधक कारखाना जामनगर में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन, एक राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल की मान्यता दी जाएगी यदि कम से कम चार राज्यों में राजनीतिक दल की इसे मान्यता हो। अगला क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा किसने प्रवर्तित की थी? आंसर मैकाले ने। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए अभ्यर्थी का नाम किसके द्वारा प्रस्तावित किया जाना चाहिए? आंसर निर्वाचक मंडल के किन्हीं पचास सदस्यों द्वारा।
अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय में होते हैं एक मुख्य न्यायाधीश और तीस अन्य न्यायाधीश। जो उच्चतम न्यायालय है उसमें एक मुख्य न्यायाधीश और तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। अगला क्वेश्चन, लोकहित याचिका किसकी क्षति के विषय में लागू की जा सकती है? आंसर, किसी सार्वजनिक कर्तव्य का भंग या संवैधानिक प्रावधान के उल्लंघन में। अगला क्वेश्चन, मूल्यांकन की कौन सी इकाई पेपर स्वर्ण के नाम से जानी जाती है? आंसर एस डी आर। अगला क्वेश्चन, यदि पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई नहीं होती तो क्या होता? आंसर, ध्रुवों से विषुवत रेखा पर, ध्रुवों से विषुवत रेखा तक तापमान वितरण एक समान होता। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि नीति में इंद्रधनुष क्रांति किससे संबंधित है? आंसर, संपूर्ण कृषि क्षेत्र से। जो राष्ट्रीय कृषि नीति है इसमें इंद्रधनुष क्रांति संपूर्ण कृषि क्षेत्र से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? आंसर, भारत का मुख्य न्यायाधीश।